राजसमंद के आमेट से बड़ी खबर मिल रही है जहां पानी में डूबने से चार बच्चों की मौत का मामला सामने आया है एकी परिवार के तीन बच्चियों और एक बच्चे की मौत होनी बताई जा रही है राजसमंद के आमेट से यह बड़ी खबर जहां चार बच्चों के पानी में डूबने की खबर सामने आई है चारों बच्चों की मौत हो चुकी है जिन में तीन लड़किया और एक लड़का शामिल है चले है इस खबर पर और अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ पोन लाइन पर जोड़ चुके है हमारे सयोगी तरुन शर्मा तरुन किस तरह की यह घटना है कैसे यह घटना घटी है पिछले दिनों जो लगातार बारिश का दोर जारी है उसके बार प्रशासन ने हाई अलट जारी कर रखा और पिछले दो दिनों में यह तीसरी बड़ी घटना है कल भी एक यह घटना दुखत घटना है दो सगे भाईयों की यह चारो संसाने हैं जिसमें एक भाई की दो बेटियां और एक बाई की एक बेटी और बेटा चारो उनके परिवार जनों के बाहर मज़ूरी पे निकल जाने के बाद यह बच्चे पास की नाड़ी में नाने चले गए थे और गेराई में डूबने के करण चारो की मौत हो गई पास में खेल रहे हैं कुछ बच्चों ने जब एक बच्चे को दुपता हुआ देखा और शोर मता है तो ग्रामी दोना क्या उनको निकला है बागरिया समाच के लोग हैं गुमकर जाती के और यह आसपास गाहों में गुमने का काम करते हैं उस जोरान यह गटना हुई वह इस दुखत गटना के बाद तेसिल्दार साइज पुलिस ध्यापता मोगे पर पहुँचा और जन प्रसिमिदी भी पहुँच रहे हैं आपने बताया कि इस तरह की घटाया जो है लगातार शेत्र में देखने को मिल रही है तो ऐसे में पुलिस और प्रशाशन क्या कुछ व्यवस्थाएं कर रहा है प्रशाशन ने लगातार चक्रवाद के बाद से हाई एलेट जारी कर रखा और सबी लोगों से सक्ती से निर्देश जारी कर रखे हैं समझाने के बावजूती छोटे बच्चे जो मासूम नादान बच्चे हैं ये नदी के दोर देले जाते हैं और इस तरह के हाद से पेश आते हैं जी बहुत बहुत शुक्रिया तरुन इस तमाम जानकारी के लिए तो आपको बता दे राजसमंद के आमेट से बड़ी खबर है जहां चार बच्चों की दूबने से मौथ होगी वागरी अबस्ती की ये पूरी घटना है राचेटी ग्राम पंचायत की वागरी अबस्ती की ये पूरी घटना है फूरीस प्रशाशन मौके पर मौझूद है और पानी में ये नहाने गए थे चारो बच्चे जब इनके माता पिता घर पर नहीं थे उस दोरान ये नदी पे नहाने गए और नदी के गहरे पानी में दूबते चले गए पानी में दूबने से इन चारो बच्चों की मौत हो गई